Good morning students, आज हम chapter 5 के सारे questions और topics जो भी मुझे लगता है कि हमें discuss करने ज़रूरी हैं, जो important है और जिनमें concept based हैं, वो सब हम discuss करेंगे, इसके अलाबा भी अगर कोई topic हो या कोई question हो तो तुम मुझसे पूर सकते हो, ठीक है, तो ये questions जो मैंने लिखे वे हैं, ये genetics and evolution unit के हैं, और य सीना किसी form में, ये सारे questions पूछे जाते हैं, ठीक है, ये वो question है, जो मैंने prepare किये थे, उन पच्छों के लिए, जो सिरफ ये question करके पास होने वाले थे, ठीक है, तो सबसे पहला question है, Turner Downs और क्लाइने फेल्टर सिंड्रोम का, ये तुमें मैंने कई बार बताया है, कि Turner Downs और क्लाइने फेल्टर सिंड्रोम जो तुम्हारे क्रोमोजोमल डिसॉर्डर से हैं, ये तुमें हर बार, हर साल पूछा जाते हैं, तो ये तुमें हमेशा एक टेबल बना लो, जैसे कि हम हर चीज की बनाते हैं, Turner, Down और क्लाइने फेल्टर, ठीक है, Turner सिंड्रोम में क्या होता है Turner सिंड्रोम का मतलब है XO, Turner सिंड्रोम में एक X क्रोमोजोम कम होता है, जो Down सिंड्रोम है, Down सिंड्रोम में क्या है, इसमें Trisomy है 21 की, और क्लाइने फेल्टर सिंड्रोम में क्या है XXY, इसमें Additional Copy है, X क्रोमोजोम की, मेल के अंदर, ठीक है, तो पहले ये टेबल बना लो, इस उसके बाद तुम इसको याद करने के लिए इसी चीट से याद करो, इसी टेबल में लिख लो यातो कि कैसे याद करोगे। तो जो Turner Syndrome है, क्योंकि वो इसमें turn हो जाती है, तो जो female है, क्योंकि उसमें एक एक होशोम कम है, तो वो कैसे हो जाएगी? फीमेल है वो स्टरायल हो जाएगी उसकी जो ovaries है वो degenerate हो जाएगी ठीक है और उसमें secondary sexual characters जितने भी develop होते हैं जैसे voice जैसे जो भी physical development होती है वो सब की सब इसमें क्या होती है रूख जाती है ठीक है stunted development होती है ये turner syndrome XO होता है, इसमें female syndrome है, वो कम होती है, ठीक है, turn हो जाती है, वो sterile बन जाती है, क्योंकि 1X कम है, इसके बाद down syndrome है, इसके नाम में down इसलिए है, क्योंकि इसमें trisomy है, तो नाम को balance रखने के लिए down कर दिया है, तो trisomy 21 की है, और 21 एक autozone है, ठीक है, इसके अंदर क्या-क्या ह होता है, उसका बहुत short head होता है, ठीक है, और वो बहुत बढ़ा है, लेकिन उसका head बहुत short है, उसकी जो tongue है, उसके उपर furrow है, ठीक है, furrow का मतलब होता है, बहुत सारे lines, creases है, ठीक है, इसके अलावा, उसका जो mouth है, वो हमेशा open रहता है, partially, ठीक है, जिसको हम कभी-कभी बोल देते हैं कि कोई पागल है तो वो हो सकता है कि उसको डाउन सिंड्रोम हो और उसकी जो पाम होती है जो पाम की क्रीज होती है जो हमारी हाथ की रेखाएं जिसे हम कहते हैं वो करेक्टरिस्टिक होती है ठीक है वो एक अलग टाइप की क्रीज है जो सिरफ डाउन सिंड्रो काम कर सकते हो तो तुम्हारा ब्रेन जो है वो कैसे तुम्हारे हातों के साथ चल रहे है जैसे चलते हुए या फिर कुछ काम स्किल्स वाली जो होती है वो सारी development इसमें stunted होती है तिके रुक्यू ही होती है इसके बाद क्लाइने फेल्टर syndrome क्लाइने फेल्टर का सबसे बड़ा नाम है इसलिए इसमें क्या है एक एक्स वाई है इसमें एक एक्स फोमोजोम की additional copy है तो इसमें क्या होती है overall masculine development होती है और masculine development बहुत जादा होती है over developed तो इसलिए यह सारे individuals prison बग्यारा में पाए जाते हैं इसमें क्या होता है बहुत aggressive होते हैं sterile होते हैं और इसमें special feature होता है gynecomastia यह तुम्हें याद रखना है gynecomastia नाम का feature होता है जहां भी gyneco आ गया मतलब female development तो इसमें breast development हो जाती है इस individual के है ठीक है समझ में आगे यह तीन हो तो यह सब तुम लिखकर और इसके नोट्स बनाओ